नमस्कार दोस्तों, मैं miscellaneous master फिर से हाजिर हूँ अपने एक नए वीडियो के साथ। जिन दोस्तों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर ले ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियो को सबसे पहले देख सकें। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं महाराष्ट्र सर्कल के लिए जिन लोगों ने ट्रांसफ़र अप्लाई किया था और जिनका एकोमोडेशन आ चुका है उनका लिस्ट जारी कर दिया गया है। ये सिर्फ पोस्टल असिस्टेंट कैडर के लिए है, सॉर्टिंग असिस्टेंट के लिए अलग से उनका लिस्ट जारी होगा। तो अभी जो पोस्टल असिस्टेंट का आ गया है 29 दिसंबर 2020 को ही लिस्ट जारी किया गया है। तो देख ले जो लोग अप्लाई किए हुए हैं और ट्रांसफ़र के लिए जो कंडीशंस है वो ऑलरेडी मैं बताता रहता हूँ अपने पुराने वीडियो में भी कि जो आपको ट्रांसफ़र मिलेगा उसके लिए टर्म्स एंड कंडीशन क्या होगा। यहाँ भी फिर से एक बार उसी को रिपीट किया गया है कि आप मोस्ट जूनियर होंगे, टीए क्लेम नहीं करेंगे, आप वापस नहीं आ सकते, एक बार आप एक्सेप्ट कर ले रहे हैं जाना तो फिर से, जैसे रिपेट्रिएशन जो है, तो ये सारे चीज़ें फिर से वही है। टर्म्स कंडीशन सब ट्रांसफ़र के लिए जो है रूल 38 में एक ही है। तो हम टर्म्स कंडीशन को छोड़ते हैं, देखते हैं नाम जो आया है। ये नाम यहाँ से शुरू हो रहा है। सबसे पहले जो देख रहे हैं अमित कुमार है, ये पुणे में पोस्टेड है। इनका कैटेगरी जो है वो दिया गया है एससी है, लेकिन सिलेक्शन ओसी में हुआ है। ये दिल्ली के लिए अप्लाई किए हुए थे, शकूर बस्ती दिल्ली के लिए। और इनका एकोमोडेशन जो हुआ है, जैसे कि कब का है, 19/10/2020 का एकोमोडेशन इनका दिल्ली से होके आया होगा इस शकूर बस्ती से, तो उसके उस इनका एकोमोडेशन यानी मिल चुका है। जैसे कि यहाँ पे दे रखा है accommodation report number of the circle where transfer out, जहाँ पे आप ट्रांसफ़र मांग रहे हैं, जैसे कि ये दिल्ली जाना चाह रहे हैं तो दिल्ली से जो इनका एकोमोडेशन होके आया वो, वो लेटर नंबर या वो डिटेल्स है और डेट कब हुआ है, तो सारे डिटेल्स दे रखा है। तो जिन लोगों का एकोमोडेशन अप्रूव होकर महाराष्ट्र पहुंच चुका था उनका ही सिर्फ इसमें नाम है। जैसे कि अभी मैंने लास्ट वाले वीडियो में बताया था बिहार के बारे में, तो बिहार का एकोमोडेशन अभी महाराष्ट्र पहुंचा ही नहीं होगा जब अभी लिस्ट जारी हो रहा है तो, तो इसमें बिहार के बच्चों का नाम होने नहीं है, जिनका एकोमोडेशन वहाँ पहुँच चुका है उनका ही सिर्फ नाम इसमें जारी किया गया है। तो इससे पता चलता है कि महाराष्ट्र के लिए और भी लिस्ट आएंगे, तो जिनका इसमें नाम नहीं है वो ये ना सोचे कि उनको ट्रांसफ़र नहीं मिलेगा। तो जो अगला लिस्ट आएगा जब आपका एकोमोडेशन पहुंच जाएगा, और भी कुछ सर्कल होंगे जहां से एकोमोडेशन उनके पास नहीं पहुंचा होगा, तो जो सारे एकोमोडेशन फिर से पहुंच जाएंगे तो फिर से नाम जारी किया जाएगा। बस दिक्कत यही होगा कि जिनका नाम आ चुका है इनका जल्दी होने का चांसेज होगा ट्रांसफ़र। अभी जिनका फिर से एकोमोडेशन जाएगा वो सारे प्रोसेस होंगे तो उनको थोड़ा सा एक दो महीने एक्स्ट्रा टाइम लग जाएगा उनको फाइनल रिलीविंग होते होते। बस यही नुकसान हो जाएगा जिनका इसमें नाम नहीं आया, बाकी कोई और नुकसान नहीं होगा। नुकसान मेन यही है कि उनको ट्रांसफ़र में थोड़ा सा लेट हो जाएगा, क्योंकि ऑलरेडी एक बार जिनका एकोमोडेशन आ चुका था उनका नाम जारी कर दिया गया। आप नाम पहले देख ले, आशीष कुमार कोल्हापुर में है, और ये मलकागंज ये भी दिल्ली के लिए अप्लाई किए हुए हैं। विजय कुमार है मुंबई वेस्ट में, समाईपुर पीओ दिल्ली के लिए भी। तो पहले जो शुरू के सब नाम है दिल्ली के हैं, मतलब दिल्ली में जितने लोग, महाराष्ट्र से जितने लोगों ने दिल्ली अप्लाई किया था उन सब लोगों का एकोमोडेशन मिल चुका है। जैसे कि आप देख भी, डेट भी देख सकते हैं, उन्नीस दस उन्नीस दस उन्नीस दस सबका एक साथ एकोमोडेशन हुआ है, तो इसलिए सबका एक डेट है। और दिल्ली से जो लोग महाराष्ट्र से दिल्ली अप्लाई किए थे उन सबका एकोमोडेशन लेटर जो है वो भी पहुंच चुका है महाराष्ट्र सर्कल को। नेक्स्ट यहाँ से अब हो रहा है पंकज कुमार, ये झारखंड के लिए हैं, झारखंड से भी यानी लोगों का एकोमोडेशन पहुंच चुका है। इनका अट्ठाईस दस दो हज़ार बीस का जैसे एकोमोडेशन पहुंचा हुआ है। वैसे ही है राहुल कुमार, ये रांची जाना चाह रहे हैं, west west Mumbai west, north west division Mumbai से रांची डिवीज़न झारखंड जाना चाह रहे हैं, इनका भी एकोमोडेशन हो चुका है रांची से। उसके बाद से ग्यारह तक जो है, नहीं दस तक जो है ये झारखंड सर्कल जाने के लिए जिन लोगों ने अप्लाई किया उनका नाम है। ग्यारह नंबर में उर्मिला हेगरे हैं, नॉर्थ वेस्ट मुंबई में है और ये मैसूर कर्नाटका के लिए अप्लाई किए हुए हैं। उसके बाद एन एल सी बी है, ये एर्नाकुलम केरला के लिए ट्रांसफ़र अप्लाई किए हुए हैं। ललित वर्मा है, झुंझुनू जाना चाह रहे हैं, नागपुर में अभी पोस्टेड हैं। मोहन सिंह है, ये नॉर्थ वेस्ट डिवीज़न मुंबई में है, ये पाली डिवीज़न राजस्थान के लिए, यानी राजस्थान से भी कुछ लोगों के एकोमोडेशन होकर महाराष्ट्र पहुंच गए हैं, जिन लोगों ने महाराष्ट्र से राजस्थान के अलग अलग डिवीज़न को ट्रांसफ़र अप्लाई किए हुए हैं। जो लिस्ट आप देख रहे हैं सब पोस्टल असिस्टेंट कैंडिडेट का सिर्फ लिस्ट है, सॉर्टिंग असिस्टेंट का इसमें नाम नहीं है, उसका अलग से लिस्ट जारी होगा, जब जारी होगा तो उसके बारे में भी बता दिया जाएगा। जो लोग चैनल पर नए हैं वो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि सारे नोटिफिकेशन मिलते रहें। उसके बाद यहाँ से आगरा, अलीगढ़, इलाहाबाद यानी कि यूपी के भी कुछ लोगों के एकोमोडेशन पहुंच चुके हैं, तो जिनका एकोमोडेशन पहुंच चुका है उनके नाम यहाँ पर दे दिए गए हैं। इनका एकोमोडेशन जो है सत्ताईस ग्यारह सबका यूपी से जिन लोगों का एकोमोडेशन होकर महाराष्ट्र पहुंचा है उन सबका डेट भी एक है सत्ताईस ग्यारह को है। जैसे कि नरेंद्र सिंह है, अलीगढ़ इनको जाना है, चंद्रपुर नागपुर में अभी पोस्टेड है। वैसे ही ज्योति जायसवाल है, पालघर नवी मुंबई में है, इनको इलाहाबाद डिवीज़न के लिए अप्लाई किया था, वहाँ से भी एकोमोडेशन हो गया है। सुनील कुमार सिंह है, ये भुसावल औरंगाबाद में है, ये मिर्ज़ापुर डिवीज़न जाना चाह रहे हैं। अमित कुमार श्रीवास्तव हैं, मुंबई नॉर्थ में आजमगढ़ जाना चाह रहे हैं, इनका भी एकोमोडेशन मिल चुका है। श्रीमती सुमन यादव है, नई मुंबई में अभी पोस्टेड है, लखनऊ के लिए ट्रांसफ़र अप्लाई किया हुआ है, इनका भी ट्रांसफ़र अप्रूव हो गया है, एकोमोडेशन मिल चुका है। अमरनाथ राय है, नॉर्थ ईस्ट डिवीज़न मुंबई में है, गोरखपुर डिवीज़न के लिए अप्लाई किया था, इनको भी ट्रांसफ़र अप्रूव हो गया और एकोमोडेशन मिल चुका है। ईश्वनजीत यादव है, देवरिया डिवीज़न से इनको एकोमोडेशन मिल चुका है। दीपांशु त्रिपाठी है, सांगली डिवीज़न से फतेहगढ़ डिवीज़न के लिए अप्लाई किया था, इनको भी एकोमोडेशन हो गया है। अरविंद कुमार सांगली डिवीज़न से मिदनापुर डिवीज़न वेस्ट बंगाल सर्कल के लिए, यहाँ छब्बीस तक यूपी सर्कल था, यहाँ से वेस्ट बंगाल सर्कल शुरू हो जा रहा है। विपिन कुमार है, नॉर्थ डिवीज़न मुंबई में है, ओबीसी कैटेगरी, ईस्ट कोलकाता के लिए अप्लाई किया था, इनका भी एकोमोडेशन हो गया है। अंकित कुमार बर्नवाल हैं, नागपुर में है, आसनसोल के लिए अप्लाई किया था, इनका भी ट्रांसफ़र अप्रूव हो गया है आसनसोल डिवीज़न से। समीर घोष है, रत्नागिरी में अभी पोस्टेड है, जलपाईगुड़ी डिवीज़न के लिए ट्रांसफ़र अप्लाई किया था, इनको भी एकोमोडेशन मिल गया है। नेक्स्ट श्रवण कुमार है, नॉर्थ डिवीज़न मुंबई में है, दिनजा दिनाजपुर डिवीज़न वेस्ट बंगाल के लिए अप्लाई किया था, इनको भी ट्रांसफ़र मिल गया। तो यहाँ तक सब वेस्ट बंगाल कैंडिडेट थे। उसके बाद बत्तीस नंबर जो है रवि कुशवाहा, ये नागपुर सिटी में पोस्टेड है, विदिशा एमपी सर्कल के लिए अप्लाई किए हुए हैं और इनका भी एकोमोडेशन हो गया। सत्यम शर्मा इंदौर सिटी से इनको एकोमोडेशन मिल गया है। Mahendra S Thakur Sehore division MP से एकोमोडेशन मिला हुआ है। Sonal D Daharwal Ratlam division MP से इनको भी एकोमोडेशन मिल गया है। तो ये सारे जो आप नाम देख रहे हैं एमपी सर्कल के ही हैं। तो ये सारे जो नाम आप 40 नंबर तक देख रहे हैं सब एमपी सर्कल के ही पोस्टल असिस्टेंट हैं, जो कि नाग महाराष्ट्र के अलग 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 डिवीज़न में पोस्टेड है और मध्य प्रदेश के लिए इन्होंने ट्रांसफ़र अप्लाई किया था, सबका ट्रांसफ़र अप्रूव होकर एकोमोडेशन भी मिल चुका है। तो जिनका एकोमोडेशन मिल चुका है उनका ही नाम है इस लिस्ट में। तो यहाँ पे 40 पोस्टल असिस्टेंट का अभी तक महाराष्ट्र सर्कल में जिनका एकोमोडेशन रिसीव हुआ है अलग अलग सर्कल से, उनका नाम जारी कर दिया गया है। इस लिस्ट में आपने देखा होगा कि बिहार से कोई भी कैंडिडेट नहीं है, क्योंकि बिहार के लिए अभी कल ही लिस्ट जारी हुआ है। तो उनके लिस्ट जब पहुंच जाएंगे तो फिर से जो अगला लिस्ट आएगा उसमें उनका नाम आएंगे। तो ये महाराष्ट्र सर्कल से पोस्टल असिस्टेंट जिनका एकोमोडेशन हुआ है और उनका नाम जारी कर दिया गया, मतलब इन लोगों को रिलीविंग के लिए अब प्लेस ऑफ पोस्टिंग ऑर्डर के लिए भेजा जाएगा। जहाँ पे आपने डिवीज़न के अप्लाई किया था उस डिवीज़न को प्लेस ऑफ पोस्टिंग के लिए भेजा जाएगा। तो इनका अगर सब चीज़ सही से प्रोसेस हो तो मैक्सिमम एक महीने के अंदर इनको फाइनल ट्रांसफ़र मिल जाएगा, मतलब रिलीविंग हो जाएगा जहाँ पे अभी काम कर रहे हैं अपने नए डिवीज़न को ज्वाइन करने के लिए। क्योंकि ये जो ऑर्डर इशू होता है इसके बाद से एक महीने का ऑलमोस्ट टाइम लगता है, अगर कुछ अरंगा ना लगे तो सब कुछ नॉर्मल चलेगा, तो एक महीने के अंदर इन लोगों को ट्रांसफ़र मिल जाएगा। तो जो लोग महाराष्ट्र के लिए अप्लाई किए हुए हैं वहाँ पे यहाँ पे अपना नाम देख सकते हैं। जैसे ही सॉर्टिंग असिस्टेंट के लिए या फिर अगला लिस्ट आएगा एकोमोडेशन लिस्ट, मैं अपने इसी चैनल पर वीडियो डालता रहता हूँ। तो जो लोग नए हो सब्सक्राइब कर ले, वीडियो पसंद है तो लाइक और कमेंट जरूर करें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। आज के इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों, मिलते हैं फिर अपने अगले वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।